दोस्तों नमस्कार आजसा है आप सभी अच्छे होंगे आज का हमारा विषय है सिम्टम सिन होमिपथी मनें इंपोर्टेंस आप सिम्टम सिन होमिपथी होमिपथी की दवाईया लक्षों के आधार पर काम करती हैं बहुदा ऐसी गंभीर संकट से छुटकार दिला सकती हैं जिनकी हम कभी कलपना भी नहीं करते इसके लिए रूवी के कुछ खास लक्षों को ध्यान में रखकर सर्था से निदान किया याता है एक बार अगर सही तरके सरूवी के लक्षों को समझ लेने के बाद उसके अनकुल सद्रिश्चता से काम करने वाली दवा दी जा सकती है अगर दवा का चुनाव सही होता है तो उसका प्रभाव तद्काल दिखाई जेता है और इस प्रकार चुनकर दी गई दवा चुमातकारिक प्रभाव को देखकर आप भी आसर चिकत रह जाएंगे और रोगी दू-चार घंटे में ही भला चंगा हो जाता है इसके फल्फरूप आपका हुमीप्ति पर भोसा भी बढ़ता है और आप इसके बारे में ज्यादा ज्यादा जानकरी हासिल करने के लिए उट्शुक हो उठेंगे ये टुटलिटी ओव सिंटम यानि कि सिर से लेके पैर तक के हर एक लक्षन तकलीफ जो है कब ज्यादा होती है कब कम होती है सिर में दर्द होता है तो दर्द किस तरफ होता है आँख से कैसा दिखाई देता है दुनला या क्लियर ये सारे लक्षन मुग का स्वाद कैसा होता है पानी कैसे पीश पिते हैं पानी कम पिते हैं या ज्यादा पिते हैं इस तरके लक्षणों के उपर निर्भार होकर ही होमिपर्टी में दवाई का चुनाओ होता है असा है यह छोटा सा वीडियो आपको पसंद आएगा और पसंद आए तो इसको लाइक, सेर और बावस्त करें आने लोगों तक अवस्त भीजें ताकि लोगों को पता चले कि होमिपर्टी में लक्षणों का क्या महत्वा है असा है यह छोटा सा प्लिप आपको पसंद आएगा पसंद आए तो आप इसको और लोगों के पास में भीजें जैहिन लॉंग लीफ में